नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कुलदीप जांगिड़, राकेश सर के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि दोस्तों अपने पिछले वाली अपन Rajasthan History की बात कर रहे थे और अपन पिछली बात हो चुकी थी अपने चौहान वंश की अपन बात कर रहे थे। ठीक है दोस्तों, उसी को आगे बढ़ाएंगे। काफी इंटरेस्ट से पढ़ रहे हैं अपन और आप भी पढ़ रहे होंगे, तो उसी मैटर को, इंटरेस्टेड मैटर को आगे बढ़ाते हैं और उसी के बारे में जानकारी लेते हैं। ठीक है दोस्तों, मैंने अभी तक आपसे बात की है चौहान वंश के बारे में, इनके उत्पत्ति के अलग अलग इतिहासकार, साहित्यकार और जो लेख, अभिलेख और शिलालेख है उनके आधार पर क्या बताया गया है कि चौहान वंश कैसे आया है, Rajasthan में कैसे प्रवेश है और इनका मूल स्थान क्या है। सबसे बड़ी बात जो दोस्तों, जो एग्जाम में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जो पूछे जाते हैं क्वेश्चन, वो क्वेश्चन ये होते हैं जो अभी दो दिन की क्लास थी अपनी, इन्हीं में से दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। बिल्कुल भी मुझे पता है बिल्कुल भी इंटरेस्टेड टॉपिक नहीं था, बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं आएगा आपको पढ़ने में, लेकिन सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन बनते हैं वो इसी जो दो दिन के वीडियो में थे वो इसी वीडियो में से बनेंगे। अब बात आ जाएगी इनके शासन की, यानी कि जो अब अब शुरू हो जाएंगे यहाँ से शासन काल। ठीक है दोस्तों, अपन बात करते हैं। देखो अपनी बात चल रही थी चौहान वंश के बारे में, किसी बात चल रही दोस्तों चौहान वंश के बारे में। अब पढ़ेंगे अपन सपाद लक्ष्य, इसी को अपन सांबर भी बोल सकते हैं, सांबर, या फिर इसी को ही शाकंभरी या अजमेर के चौहान। देखो दोस्तों, मैंने आपको सबसे जिस दिन अपनी पहले दिन की क्लास लगी थी उसी दिन मैंने आपको ये बताया था कि जो चौहान की उत्पत्ति होती है वो शाकंभरी, सांबर, साकम सपाद लक्ष्य इन स्थान से होती है, यानी कि मूल स्थान जो बताया गया है इतिहासकार के अनुसार वो सांबर बताया गया है। प्राचीन नाम सांबर था, उनके बाद शाकंभरी रखा और सपाद लक्ष्य रखा। मैंने आपको बताया था कि शाकंभरी क्यों रखा है और सपाद लक्ष्य भी क्यों रखा है नाम, और प्राचीन जो नाम है वो सांबर है जो इतिहासकारों ने बताया, यानी कि लेख शिला लेखों में प्राप्त होता है। और अजमेर के चौहान, मैं यहाँ पर इसीलिए अजमेर के चौहान मैंने इसीलिए लिखा क्योंकि जो इनके अजमेर के जो चौहान हुए थे, अजयराज चौहान नाम आएगा जब अपन पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में, आज तो नहीं हो पाएगा, नेक्स्ट क्लास में जब भी अपन अजमेर के चौहान पढ़ेंगे तो अजयराज चौहान का नाम आएगा। उसने अजमेर नगर बसाया था और उसी के बाद जो शासक हुए थे वो अजमेर के शासक के नाम से जाने गए थे।
लेकिन उनके जो अजयराज चौहान, उनके वंशज जो थे वो शाकंभरी, सांबर और सपादलक्ष के वंश थे, यानी कि यहां से बसे हुए थे। तो अजमेर को भी यहीं से पढ़ा जाता। आर एस मेंस में एक क्वेश्चन पूछा गया था जिसमें शाकंभरी, सांबर और सपादलक्ष तीनों में से एक भी ऑप्शन नहीं था। वहां पर अजमेर था कि चौहान कहाँ के वंश है, तो अजमेर भी शाकंभरी में ही गिने जाते हैं। ठीक है दोस्तों, क्लियर है, इस चीज को डाउट नहीं होना चाहिए कि अजमेर कौन से थे। मैं बताऊंगा जब भी अपन अजमेर के चौहान पढ़ेंगे वहां पर डिटेल से आएगा। ठीक है दोस्तों, सपादलक्ष। और पहली बात कि यहाँ अपन सबसे पहले किसको पढ़ेंगे, जैसे नंबर वन पर पढ़े वासुदेव चौहान को, वासुदेव चौहान। ठीक है दोस्तों, वासुदेव चौहान के बारे में जानकारी सर्वाधिक मिलती है बिजोलिया शिलालेख में। पहला क्वेश्चन तो यही बन जाता है कि चौहानों के वंश के बारे में सर्वाधिक जानकारी देने वाला लेख कौन सा है, बिजोलिया का शिलालेख। तो वासुदेव चौहान कौन है, संस्थापक है, यानी कि चौहान वंश की नींव किसने रखी थी, वासुदेव चौहान ने रखी थी। दोस्तों याद रखना, जो नींव रखता है, जो प्रारंभ करता है, वो वहां का आ, कौन हो जाता है, संस्थापक हो जाता है। संस्थापक बोलो, मूल पुरुष बोलो, प्रथम पुरुष बोलो, आदि पुरुष बोलो, ये सब एक ही बात है। तो वासुदेव चौहान के बारे में बात करें अपन, इसको लिख सकते हैं यहाँ पर अपन, चौहान वंश का संस्थापक या मूल पुरुष, आदि पुरुष भी बोल सकते हैं इसको, प्रथम पुरुष, ये सब एक ही बात है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चौहान वंश के बारे में। इसके बाद चौहान वंश में ये जानकारी किसमें मिलती है, मैंने पहले बता दिया, ये जानकारी मिलती है बिजोलिया के शिलालेख में, और बिजोलिया के शिलालेख में चौहान वंश के बारे में सर्वाधिक जानकारी मिलती है। तो इसी की बात करेंगे सेकंड पॉइंट पे। वासुदेव चौहान ने सांबर या शाकंभरी या सपादलक्ष में अपनी प्रारंभिक राजधानी किसको बनाया दोस्तों, मैंने बताया था आपको, जल्दी से बताओ किसने बताया, प्रारंभिक राजधानी किसको बनाया, आई छत्रपुर को बनाया। अभी वर्तमान नाम क्या है छत्रपुर का, नागौर।
ठीक है दोस्तों, ये दो मोस्ट इंपोर्टेंट जो जानकारी है वासुदेव चौहान के बारे में, पहले आप इसको लिख लीजिए, फिर और डिटेल से बात करेंगे वासुदेव चौहान के बारे में। ठीक है, पहले लिख लो इसको, मिटा देते हैं दोस्तों। देखो किसकी बात कर रहे हैं, वासुदेव चौहान। वासुदेव चौहान ने निर्माण करवाया था एक, किसका निर्माण करवाया था दोस्तों? इसने सांबर नगर बसाया था। कौन सा नगर बसाया था? सांबर नगर। सांबर नगर बसाया। कहां पर है ये? जयपुर में। कौन से नगर की स्थापना करी थी दोस्तों इसने? सांबर नगर की। अब अपन बात करते हैं सांबर नगर के बारे में कि सांबर नगर में और क्या क्या बसाया था इसने। तो सांबर नगर की अपन बात करें तो इसी में ही सांबर झील का निर्माण करवाया था इसने, सांबर झील का निर्माण करवाया। यानी कि सांबर झील का निर्माण किसने करवाया था दोस्तों? वासुदेव चौहान ने। और यह जानकारी मिलती है बिजोलिया के शिलालेख में। मैं लिख देता हूं यहां पर, बिजोलिया के शिलालेख में जानकारी मिलती है, बिजोलिया शिलालेख के अनुसार। क्लियर है दोस्तों, यहां से याद हो जाएगा आपको। देखो कैसे याद, सांबर नगर, सांबर के नाम से सांबर झील का निर्माण करवाया था, ज्यादा कंफ्यूज ही नहीं होना। अब सांबर झील की बात करते हैं, इसके पास क्या बनवाया था। देखो इधर सांबर झील, सांबर झील के आसपास, यानी कि पास, सांबर झील के पास देवयानी तीर्थ स्थल का निर्माण करवाया था इसने।
कौन से तीर्थ तीर्थ स्थल का दोस्तों? देवयानी तीर्थ स्थल का। देवयानी तीर्थ स्थल जब अपन माताएं पढ़ेंगे कल्चर में तो वहां पर डिटेल से पढ़ेंगे इनके बारे में। देवयानी तीर्थ स्थल कौन है दोस्तों ये? जैसे अपन Rajasthan पुष्कर की बात करते हैं तो पुष्कर के बारे में क्या कहा जाता है? ये कहा जाता है कि ये मामा है। कौन से? देवयानी तीर्थ स्थल की बात करें दोस्तों तो इनको तीर्थों की क्या बोला जाता है? नानी बोला जाता है। तीर्थों की नानी क्या बोला जाता है दोस्तों? तीर्थों की नानी बोला जाता है। याद रखना, ऐसे बेसिक चीजें हैं। क्या कहा जाता है? तीर्थों की नानी। ऐसे ही पुष्कर में है, उनको क्या बोला जाता है? तीर्थों का मामा बोला जाता है। और ऐसे ही तीर्थों का भांजा है जो मशहूर को बोला जाता है। ठीक है दोस्तों, ये सारी बेसिक चीजें जो आपको याद रहनी चाहिए। देवयानी तीर्थ स्थल के बारे में ये बात हो गई। इसके बाद बात करें दोस्तों सांभर झील की, इसके बाद सांभर झील हो गया, सांभर नगर हो गया, सांभर झील के पास देवयानी तीर्थ स्थल का निर्माण हो गया। ठीक है, और इसी के पास सांभर नगर में, यानी कि यहाँ लिखे अपन सांभर नगर में, सांभर नगर में निर्माण करवाया था शाकंभरी माता का, शाकंभरी माता मंदिर का। कौन सी माता का निर्माण करवाया था दोस्तों? शाकंभरी माता मंदिर का निर्माण करवाया था। शाकंभरी माता मंदिर यानी कि शाकंभरी जो माता है वो चौहानों की कुलदेवी है। किनकी? चौहानों की, चौहानों की कुलदेवी। अब वो चीजें अलग है, बहुत सारी चीजें आती है। डाई पहले शराब चढ़ाया जाता है, ऐसे बहुत सारी माताएं जिनको डाई पहला शराब चढ़ाया जाता है, तो इनमें से एक शाकंभरी माता है। और जानकारी नहीं मिलती है शाकंभरी माता के। चौहानों की कुलदेवी, मोस्ट इंपोर्टेंट लाइन है, चौहानों की कुलदेवी कौन सी? शाकंभरी माता है। इनका मंदिर कहाँ पर है? सांभर में स्थित है, जो कहाँ पर है? जयपुर में स्थित है। ठीक है दोस्तों, ये बात होती है वासुदेव चौहान के बारे में। और ये जितनी भी संपूर्ण जानकारी है ये किसमें मिलती है दोस्तों? बिजोलिया के शिलालेख में प्राप्त होती है, जो वासुदेव चौहान के बारे में बताया गया है। ठीक है दोस्तों, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए अब। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं नेक्स्ट।
देखो दोस्तों, होता क्या है, जो भाई अभी अपन पढ़ रहे हैं, जो भी शासक पढ़ रहे हैं, ये एक्चुअल में शासक थे ही नहीं, यानी कि चौहानों के स्वतंत्र शासक थे ही नहीं, ये ये प्रतिहारों के सामंत हुआ करते थे। यानी कि अपन मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर एक चीज लिख देते हैं यहाँ पे तो याद रह जाएगा आपको। यानी कि चौहान प्रारंभ में क्या थे, चौहान प्रारंभ में प्रतिहार, गुजर प्रतिहारों के, किनके, गुजर प्रतिहारों के सामंत या फिर मंत्री कह सकते हैं आप, मंत्री कौन थे दोस्तों, यानी कि वासुदेव चौहान से लेके अभी जितने भी, और इनके शासनकाल किसी के भी फैक्ट रीजन नहीं मिलते हैं, कहीं पर भी आपको शासनकाल नहीं दिखाई देंगे। जो पहला शासनकाल दिखाई देता है जो आ, आपके ऑथेंटिक बुक में या फिर गाइड में आपको मिलेगा, वो अजय राज चौहान के बाद मिलेगा, जो ग्यारह सौ दस के ईस्वी में होगा। बाकी पहले कंफ्यूज है, कोई पता नहीं है कि आगे पीछे के शासक, वो सब मैं अभी बताऊंगा आपको किस तरह से रहे थे। लेकिन जो शासक थे ये जैसे वासुदेव चौहान, इनके बाद के जो शासक बनेंगे ये प्रतिहारों के सामंत हुआ करते थे। पहला स्वतंत्र शासक नहीं था वासुदेव चौहान, यानी कि वासुदेव चौहान जो है वो संस्थापक है कौन, चौहान वंश का। और ये गुर्जर प्रतिहारों के यहाँ काम करते थे, वहां पर रहते थे, वहीं पर खाना पीना होता था और उनके पक्ष में और उनके देख रेख में काम करते थे, वहां के मंत्री हुआ करते थे। कौन, चौहान। ठीक है दोस्तों, स्वतंत्र शासक की बात करें, जब ये चौहान अपने आप से स्वतंत्र हो गए थे, अलग हो गए थे, तो वो आएंगे सिंह में, जो भी मैं आगे आपको बताऊंगा। लेकिन आपको एक चीज याद रखनी है यहाँ पर कि सामंत हुआ करते थे किसके, प्रतिहारों के। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं नेक्स्ट, इसके बाद कौन बना था, तो इसके बाद आएगा गुवक फर्स्ट। कौन आएगा दोस्तों, गुवक फर्स्ट। ऐसे एक सेकंड भी है, उसके बाद साथ के साथ कर लेते हैं अपन, ताकि कंफ्यूज नहीं रहेगा, वो अलग था गुवक सेकंड। ठीक है दोस्तों, ये शासक हुए थे, अभी भी सामंत ही थे ये प्रतिहारों के। ठीक है दोस्तों, लेकिन पढ़ना पड़ता है क्योंकि इनकी संतान आगे जाके अजयराज चौहान जो है इनके ही वंश कहलाएंगे, इसलिए इनको पढ़ना पड़ता है। कोई भी आपको ऐसे बताएगा नहीं डिटेल से, इनको कोई नहीं पढ़ाता, सब अजयराज चौहान से स्टार्ट करते हैं। लेकिन मैं अभी बेसिक चीजें आपको, बेसिक चीजें भी आएगी, कुछ डिटेल की चीजें आपको जानकारी मिलेगी, वो जानकारी अपन देखते हैं। अपन बात करते हैं अब गुवक फर्स्ट की। किसकी बात करते हैं दोस्तों, गुवक फर्स्ट की। मैंने आपको एक चीज बताई थी, हर्षनाथ का मंदिर कहां पर स्थित है, सीकर में। किसने निर्माण करवाया था, अल्लट ने करवाया था। लेकिन शासक काल की बात आती है, किनके शासक काल में हुआ था, तो गुवक फर्स्ट के शासक काल में हुआ था। तो लिख सकते हैं अपन ये चीज, हर्षनाथ मंदिर का निर्माण करवाया, यहीं पर लिख देता हूं अलग ताकि आपको याद आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस मंदिर में, किस मंदिर में? हर्षनाथ के मंदिर में एक मूर्ति तो रखेंगे, मंदिर तो ऐसा तो है ही नहीं कि बस खाली मंदिर है, मूर्ति भी होगी वहां पर। तो इस हर्षनाथ में मंदिर में मूर्ति है, किन की है? लिंगोद्भव शिवलिंग, यानी कि भगवान भोलेनाथ का मंदिर है। कहां पर? सीकर में। ठीक है, और ये जो है ये मंदिर, ये चौहानों के इष्ट देव कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं दोस्तों? चौहानों के इष्ट देव, यानी कि चौहान अपने आप को इष्ट देव मानते थे। किनको? लिंगोद्भव शिवलिंग को, यानी कि हर्षनाथ मंदिर को। अब बात करते हैं, ये बात हुई दोस्तों गुहक फर्स्ट की, ज्यादा जानकारी नहीं है कोई भी, मैं अभी बताता हूँ, एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा इनमें से। ये जो शासक है अभी वासुदेव चौहान के पास एक क्वेश्चन बन, बन सकता है कि संस्थापक कौन है? वासुदेव चौहान, और निर्माण करवाया था इन्होंने सांबर का और सांबर झील का। एक क्वेश्चन बस वो बनता है, गुहक फर्स्ट और गुहक सेकंड, जैसे नाम है वैसे ही शासक है। ठीक है दोस्तों, याद रखने की जरूरत ही नहीं है आपको भाई, इसको कंफ्यूज बहुत देर लगे इसको याद रखने में नाम को, तो नहीं आएंगे, फर्स्ट भी नहीं आएगा, सेकंड भी नहीं आएगा, अभी गारंटी दे रहा हूं मैं आपको, लेकिन जानकारी के लिए सुन लो बस आप। देखो गुहक सेकंड की एक, इनकी एक बहन थी, कौन बहन थी? नाम नहीं मिलता कहीं भी। उनका विवाह करवाया था इन्होंने, इनके साथ करवाया था क्योंकि अब ये सामंत थे। क्या थे ये? सामंत। किनके? प्रतिहारों के। अब आप एक बात बताओ, जहां आप काम करोगे, अगर आपको आगे बढ़ना है लाइफ में, तो ये ऐसा ही तो गेम खेलेंगे, क्या करेंगे कि यार कहीं ना कहीं ऐसा सेट हो जाए कि अपन भी गुर्जर प्रतिहारों से संबंध बना ले और अपने राजपाट में तो वृद्धि हो जाए। तो ये क्या करवाएंगे, बहन और विवाह करवाएगा प्रतिहार शासक से। किनसे? प्रतिहार शासक से। कौन था वो? मिहिर भोज था। यानी कि गुहक सेकंड की बहन का विवाह करवा देता है किससे? प्रतिहार शासक मिहिर भोज से। यानी कि विवाह हो गया, इन बहन का विवाह हो गया किससे? प्रतिहार शासक मिहिर भोज के साथ। आया दोस्तों समझ में? ये हो गए दो शासक और कंप्लीट। आपको सबसे इंपॉर्टेंट लाइन क्या याद रखनी है, ये वाली, क्योंकि मैं आगे आपको जो बताऊंगा वो बताऊंगा कि इनके स्वतंत्र शासक भी होते, क्योंकि वासुदेव चौहान जो है वो संस्थापक है और चौहान वंश का जो प्रथम स्वतंत्र शासक है वो अभी इनमें से नहीं है। तो आप याद रखना, चौहान प्रारंभ में क्या थे? प्रतिहार के सामंत या मंत्री हुआ करते थे। ठीक है दोस्तों, स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका।
मिटा देते हैं दोस्तों। देखो दोस्तों, अब शासक बनता है चंदन राज। चंदन राज या बहुत सी जगह आपको चंद्रराज भी मिलेगा, ज्यादातर चंद्रराज मिलेगा, ठीक है। देखो चंद्रराज के बारे में बात करें दोस्तों, देखो होता क्या है कि बार बार ये क्या चल रहे हैं अभी, गुर्जर प्रतिहारों के सामंत और मंत्री चल रहे हैं अभी भी, चंद्रराज और चंद्रा। ये इसलिए पढ़ाए जाते हैं, या फिर मैं आपको इनको इसके बारे में जानकारी इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि जो चौहान बनेगा नेक्स्ट, जब भी इनके बाद शासक बनेगा वो बनेगा अजय राज चौहान। लेकिन अजय राज चौहान का जो रिलेशन रहेगा वो इनके साथ ही रहेगा, यानी कि इन्हीं के साथ चलेंगे। इनका पुत्र बनेगा, फिर इनका पुत्र सामंत बनता है, फिर ये आजाद हो जाते हैं, स्वतंत्र हो जाते हैं, फिर अपना खुद का जो है वो राजपाट तैयार कर लेते हैं और चौहान वंश की मेन नींव रख लेते हैं और स्थापना कर देते हैं अजमेर की। तो इसीलिए इन चंद चंदन राज, चंदन राज, बाकी गुवक फर्स्ट और वासुदेव चौहान को इनके बारे में बताया जाता है, ठीक है दोस्तों। बात करते हैं अब इनकी। इनके दोस्तों एक ज्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं इनमें कुछ। देखो इनकी एक पत्नी थी, उनका नाम था रुद्राणी। क्या नाम था? रुद्राणी। सुना होगा आपने, इतिहास में नाम आता है रुद्राणी का। रुद्राणी जो है वो भगवान शिव की बहुत बड़ी भक्तनी थी, यानी कि बहुत आराध्य मानती थी और पूजा करती थी, अर्चना, बस इन्हीं का एक ही काम रहता था, भगवान शिव की आराधना करना, पूजा करना। और इनके बारे में ऐसा बताया गया है कि पुष्कर झील है ना, उसके पास इन्होंने क्या करा, एक हजार शिवलिंग बना रखे थे। तो एक हजार शिवलिंग बना तो दिन प्रतिदिन रोज के रोज यानी कि उन शिवलिंगों के पास दीपक जलाती थी। यानी कि पुष्कर झील के पास शिवलिंग में यानी कि भगवान शिव की आराधना करने के लिए रुद्राणी जो है वो रोज एक हजार दीपक जलाया करती थी पुष्कर झील के पास, ठीक है दोस्तों। एक बात ये आती है, अब ये कौन थी? दिल्ली के शासक थे तोमर वंश के शासक रुद्र, उनसे रिलेशन रहता है रुद्राणी का, ठीक है दोस्तों, वहां की थी ये। और ये पत्नी रहती है किनकी? चंद्रराज की। तो ये इतनी सी बात है। और इनके एक चीज और है कि इनको आत्म प्रभाव के नाम से भी जाना जाता है। आत्म प्रथा आता है, बहुत सी जगह प्रभाव भी आता है, यानी कि इनका सबसे इंपॉर्टेंट है योग क्रियाओं में ज्यादा निपुण रहती थी, हमेशा बस आराधना ही करना इनका एक धर्म कार्य था और इनमें ही निपुण रहते थे। तो इनको एक नाम से भी जाना जाता था, एक उपाधि दी गई है एक आत्मप्रभा के नाम से, आत्मप्रथा के नाम से। बात कर लेते हैं, अब ये चीजें लिख लेते हैं जो मैंने बताया आपको। इनका उपनाम है क्या है दोस्तों? आत्मप्रता। क्यों रखा गया था? क्योंकि ये योग क्रियाओं में निपुण होने के कारण, योग क्रियाओं में निपुण होने के कारण। और बात करते हैं अपन, उपनाम है इनका आत्मप्रता, योग क्रियाओं में निपुण होने के कारण, इसलिए इनको एक इतिहास में नाम दिया गया आत्मप्रता के नाम से। इनका नाम है रुद्राणी का। और पुष्कर झील में प्रतिदिन एक हजार दीपक जलाते थे, भगवान शिव की आराधना करते थे, भगवान शिव की आराधना करती थी। ये बात हुई दोस्तों किनकी? चंद्रराज की। इतनी सी बात है, बाकी और कुछ खास बात नहीं है। इनके बाद देखो शासक बनते हैं, इधर ही देख लो इसमें। इनके बाद शासक आते हैं सिंहराज। क्या नाम आता है? सिंहराज। मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों, यहां से याद रखना आप। अब क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर यहां से क्या होता है, चौहान वंश जो है वो स्वतंत्र हो जाता है किनसे? प्रतिहारों से। और प्रतिहारों से स्वतंत्र होने के बाद प्रथम स्वतंत्र शासक बन जाता है कौन? सिंहराज। यानी कि अपन ये कह सकते हैं कि सिंहराज प्रथम स्वतंत्र शासक था और चौहान वंश की जो नींव रखी है वो एक अब आजाद हो गए एक तरह से। अब ये किसी के सामंत और मंत्री नहीं रहे, अब खुद का एक राजपाट हो गया और खुद का एक वंश चलने लग गया। यानी कि सिंहराज के समय, इनके समय सिंहराज है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि प्रथम चौहान स्वतंत्र शासक कौन था, तो वो आंसर आएगा आपका सिंहराज। पूछा भी गया है कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सिंहराज के बारे में। ठीक है दोस्तों, तो लिख सकते हैं प्रतिहार, पहले लिख सकते हैं प्रथम चौहान स्वतंत्र शासक, चौहान प्रतिहारों से स्वतंत्र हो गए। क्या हो गए दोस्तों? चौहानों से स्वतंत्र हो गए प्रतिहार। इनके बाद बात करें दोस्तों तो इन्होंने जब ये शासक बने थे तो एक इन्होंने उपाधि धारण की थी, किसी ने दी नहीं इनको उपाधि, बस इन्होंने ही धारण करी थी शासक बनने के बाद, क्योंकि चौहान वंश स्वतंत्र हो गया था और प्रथम स्वतंत्र शासक बन गए थे कौन? सिंहराज। तो इन्होंने अपनी उपाधि धारण करी थी, उपाधि धारण की इन्होंने, उपाधि धारण की कौन सी? महाराजा धीराज। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये महाराजा धीराज का, इतना क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है। एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है वो है प्रथम चौहान स्वतंत्र शासक कौन थे? सिंहराज थे। ये रही बात दोस्तों, आप इसके स्क्रीनशॉट ले लो। देखो अब एक साथ तीन चीजें देखेंगे। अब शासक बात करते हैं अपन वाकपति राज, किनकी बात करेंगे? वाकपति राज की। फिर बात करेंगे अपन विग्रहराज द्वितीय की, विग्रहराज द्वितीय, विग्रहराज द्वितीय भी रहा था, विग्रहराज तृतीय भी रहा था, विग्रहराज चतुर्थ भी रहा था। लेकिन चौहान वंश के में सर्वाधिक जो जानकारी मिलती है वो विग्रहराज चतुर्थ के बारे में मिलती है, जो आपको पढ़ाया जाएगा और सबसे ज्यादा जो डिटेल में और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं विग्रहराज चतुर्थ से बनते हैं। बीसल देव भी चौहान नाम आता है, बीसल देव चौहान। विग्रहराज द्वितीय अलग है, तृतीय भी अलग है, विग्रहराज फोर को अपन डिटेल से पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, विग्रहराज द्वितीय, इनके बाद होता है दुर्लभ, दुर्लभ देव। ज्यादा जानकारी नहीं है इसलिए एक साथ पढ़ लेते हैं तीनों को। ठीक है दोस्तों, देखो पहले बात करते हैं वाकपति राज की। तो ये प्रथम शासक थे, प्रथम शासक प्रथम शासक थे जिन्होंने उपाधि धारण की थी। कौन सी उपाधि धारण की इन्होंने? महाराज की।
कौन सी उपाधि धारण की दोस्तों? महाराज की उपाधि धारण करी थी इन्होंने। अब देखो ये बात हुई किनकी, अब इसके बाद बात करते हैं विग्रहराज की। चलो पहले इधर पूरी बात कर लेते। वाकपति राज का एक पुत्र था दोस्तों, पुत्र क्या नाम था उसका? लक्ष्मण देव, लक्ष्मण चौहान। याद आया लक्ष्मण चौहान बोलते ही मैंने मैंने आपको जब संस्थापक लिखाया था उसके बाद बात करी थी कि अपन कहाँ कहाँ के चौहानों के बारे में जानकारी लेंगे और कहाँ कहाँ के बारे चौहान के बारे में पढ़ेंगे। तो मैंने दो शाखाओं के बारे में विभाजित किया था, बताया था आपको कि नाडोल की शाखा कहाँ पड़ता है? पाली में। और दूसरी बात करी थी मैंने अजमेर के चौहान, संस्थापक बताया था अजमेर चौहान के संस्थापक थे अजमेर अजयराज चौहान। और नाडोल के चौहान के बारे में मैंने ट्रिक भी बताई थी कि नाक किसने काटी थी? लक्ष्मण ने। तो नाक काटने वाला कौन? लक्ष्मण, यानी कि ना न से क्या आ जाएगा? नाडोल। नागो नाडोल का संस्थापक कौन है? लक्ष्मण। तो लक्ष्मण देव चौहान पुत्र था दोस्तों वाकपति राज का, और ये यहाँ से चला गया था, कहाँ से? सांबर से, और चला गया कहाँ आ गया? पाली में। यहां से चला गया और पाली में, पाली यानी कि नाडोल, अपनी शाखा स्थापित की। ठीक है दोस्तों, ये बात हुई वाकपति राज की। अब बात करते हैं मैं विग्रहराज द्वितीय की। विग्रहराज द्वितीय के बारे में बताया गया है कि इन्होंने गुजरात के गुजरात के चालुक्य चौहान यानी कि सोलंकी, चालुक्य लिख देता हूं मैं यहां पर सोलंकी, सोलंकी राजपूत जो है उनको चालुक्य बोला जाता है। यानी कि चालुक्य चौहान कौन थे दोस्तों? सोलंकी राजपूत। जो सोलंकी का जो राजपूतों का जो इतिहास है वो क्या कहलाए थे? चालुक्य कहलाते हैं। इनकी मूल जो स्थान है वो कहाँ है? गुजरात में। चालुक्य चौहान, चालुक्य शासक भीम फर्स्ट, भीम फर्स्ट को पराजित किया। किनको पराजित किया दोस्तों? भीम फर्स्ट को पराजित कर दिया इन्होंने। वहां से युद्ध हुआ था और भीम फर्स्ट को हरा दिया इन्होंने। और गुजरात में ही, कहां पर? गुजरात में ही, गुजरात के, अब बात करते हैं अपन गुजरात में वहां गए युद्ध लड़े तो किसी चीज का तो निर्माण करवाएंगे। तो गुजरात के बड़ौच नामक स्थान पर, मंदिर बनवाया एक आशापुरा माता का मंदिर बनवाया। ठीक है दोस्तों, ये बात हुई विग्रहराज द्वितीय की। गुजरात के चालुक्य चौहान, चालुक्य चौहान यानी कि सोलंकी शासक हुए थे भीम फर्स्ट। क्या नाम था? भीम फर्स्ट। एक आएगा दोस्तों भीम द्वितीय, याद रखना, यहीं पर बता देता हूं। जब पृथ्वीराज चौहान तृतीय जो रहता है ना, उसका युद्ध होता है मोहम्मद गोरी से। लेकिन मोहम्मद गोरी के बारे में ऐसा क्वेश्चन बनता है, एक बार कंपटीशन में पूछा गया है कि मोहम्मद गोरी यानी मोहम्मद गोरी के Rajasthan में या फिर जब भारत में उसकी एंट्री हुई थी तो सबसे पहले किससे पराजित हुए थे वो, यानी सबसे पहले किन्होंने किसने हराया था उनको? तो भीम द्वितीय ने हराया था। चालुक्य चौहान शासक भीम द्वितीय ने उनको हराया था, याद रखना। और ये जो है ये भीम फर्स्ट थे, इनको पराजित किया था विग्रहराज द्वितीय ने। और विग्रहराज द्वितीय ने पराजित करने के बाद गुजरात में ही बड़ोच नामक स्थान पर, बड़ोच नामक स्थान पर कौन सी माता मंदिर का निर्माण करवाया? आशापुरा माता मंदिर का निर्माण करवाया था। और यहीं पर जब ये विजय हो गए थे तो इन्होंने उपाधि धारण की, उपाधि धारण की। कौन सी उपाधि धारण की इन्होंने? विजेता की, यानी कि मतंगा। इसका अर्थ होता है, अर्थ होता है मतंगा, विजेता। याद रखना दोस्तों, जब भीम फर्स्ट को पराजित कर दिया था इन्होंने, भीम फर्स्ट को हरा दिया था, तो उसके बाद इन्होंने आशापुरा माता का मंदिर का निर्माण करवाया था और मतंगा की उपाधि धारण करी थी इन्होंने। मतंगा का अर्थ होता है विजेता, यानी कि विजय होकर लौटेंगे कौन? विग्रहराज द्वितीय। ये हो गई दोस्तों विजय विग्रहराज द्वितीय की बात। क्लियर है दोस्तों? अब चलते हैं अपन दुर्लभ दुर्लभ देव के पास या दुर्लभ देव चौहान के पास। दुर्लभ देव के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है, बस एक ही चीज है इंपॉर्टेंट, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन बनता है क्योंकि इन्होंने एक उपाधि धारण करी थी। कौन सी उपाधि धारण करी थी इन्होंने? दुर्लभ मेरू की, दुर्लभ मेरू की उपाधि धारण की।
बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, दुर्लभ मेरू की उपाधि धारण करने वाला शासक चौहान शासक कौन था? तो उनका नाम आएगा दुर्लभ मेरू, दुर्लभ देव चौहान, यानी कि इन्हीं के नाम पर थी दुर्लभ देव मेरू। और इसका अर्थ था, इनका अर्थ बताया गया है, अर्थ, इस उपाधि का अर्थ क्या होता है? जिनकी आज्ञा का जिनकी आज्ञा का उल्लंघन ना हो, यानी कि जो ये बोल दे उनकी आज्ञा, जो ये आज्ञा देंगे उसकी आज्ञा का उल्लंघन ना कर सके, ऐसी उपाधि धारण करी थी, यानी कि दुर्लभ देव मेरू की उपाधि धारण करी थी दुर्लभ देव चौहान ने। ठीक है दोस्तों, ये बात हुई तीन शासक की मैंने एक साथ बता दी आपको। अब स्क्रीनशॉट ले लो आप। ठीक है दोस्तों, अब आगे बात करते हैं। देखो दोस्तों, आपको लग रहा होगा कि कैसे क्या हो रहा है, कुछ कहानी स्टोरी कुछ है भी नहीं वैसे, क्योंकि इनका जो शासनकाल रहा था ज्यादा इतना इतिहास में नाम नहीं रहा। जो चौहान वंश के बारे में इंटरेस्टिंग चीजें, कहानी वगैरह जो बात आएगी वो अजयराज चौहान के बाद आती है। और चौहानों के बारे में पहले ही कह चुका हूँ आपको कि ज्यादा इंटरेस्ट टॉपिक नहीं है, लेकिन सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं चौहान वंश के बारे में। तो आप जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो ध्यान से सुने और उनको एक एक चीज को याद करते चले। अब इनके बाद शासक बनते हैं, देखो एक तो होता है गोविंद, एक तो होता है गोविंद द्वितीय और एक होता है पृथ्वीराज फर्स्ट। बात करते हैं दोनों शासक से, इनके बाद शासक बनते हैं ये गोविंद गोविंद द्वितीय के बाद शासक बनते हैं पृथ्वीराज फर्स्ट। ये फर्स्ट है, फिर सेकंड भी आएगा, फिर तृतीय भी आएगा। जो मोस्ट इंपोर्टेंट इतिहास में नाम आता है वो तृतीय आता है, बाकी पृथ्वीराज फर्स्ट का नहीं आएगा। यहां से देखना समझना। गोविन्दराज द्वितीय के बारे में ज्यादा जानते नहीं है, इन्होंने उपाधि धारण करी थी, उपाधि धारण की।
कौन सी उपाधि धारण की इन्होंने? वेरीगट की, वेरीगट। इस उपाधि का अर्थ होता है शत्रु संहारक, यानी कि शत्रु को मारने वाला, शत्रु का संहार करने वाला, इसका अर्थ होता है दोस्तों वेरीगट का। याद रखना आप, वेरीगट की उपाधि किसने धारण करी थी? गोविन्दराज गोविंद देव चौहान द्वितीय ने। ये बात हुई गोविंद द्वितीय की, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं पृथ्वीराज फर्स्ट की। अब पृथ्वीराज फर्स्ट के बारे में कुछ जानकारी है, देखना। पृथ्वीराज फर्स्ट का पुत्र रहता है दोस्तों अजयराज चौहान। किसका पुत्र रहता है? पृथ्वीराज फर्स्ट का। क्या नाम है? अजयराज चौहान। अजयराज चौहान शासक बनता है, इन्हीं के बाद डिटेल से पढ़ेंगे अपन। अजयराज चौहान शासक बनता है और अजमेर दुर्ग का निर्माण करवाता है और अजमेर की स्थापना करता है। गोविन्दराज फर्स्ट की बात करते हैं। देखो, इनका एक सामंत हुआ करता था दोस्तों, सामंत, सामंत या मंत्री। क्या नाम था उसका? हट्टक। क्या नाम था दोस्तों? हट्टक। इनका सामंत, सामंत कह सकते हैं या मंत्री कह सकते हैं। क्या नाम था उसका? हट्टक। हट्टक ने निर्माण करवाया था, निर्माण करवाया, निर्माण करवाया रेवासा सीकर में जीर्ण माता का। अब दोस्तों अपन ज्यादा इंटरेस्ट बनाने के लिए ये कर सकते हैं कि जीर्ण माता मैंने बोल दिया। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये लिख के बताओ कि जीर्ण माता कौन है, चौहानों की क्या है, और सीकर में इनका मंदिर है रेवासा स्थान पर, और इनके बारे में जो भी जानकारी आप मुझे कमेंट बॉक्स में देना, ताकि अपन को ये भी पता लगे ना कि हाँ आप जानकारी रख सकते हैं या फिर ले सकते हैं। तो ये निर्माण किसने कराया था? हट्टक ने। सामंत था ये इनका पृथ्वीराज फर्स्ट का। इन्होंने एक उपाधि भी धारण करी थी दोस्तों, लेकिन लिखने की जरूरत नहीं, आप ऐसे ही सुन लो। परम भट्टारक महाराजा जी राज की उपाधि धारण करी थी इन्होंने पृथ्वीराज फर्स्ट। बहुत लंबी चौड़ी उपाधि है, कभी नहीं पूछता। तो ये बात हुई दोस्तों। और इनके एक पुत्र का नाम था, इनका एक पुत्र था दोस्तों, क्या नाम था? अजय राज चौहान। अब पढ़ेंगे दोस्तों अपन अजय राज चौहान। इस यहाँ तक आज तो यहीं पर खत्म करेंगे अपन। नेक्स्ट क्लास में अपन जो भी क्लास रहेगी अपनी, जिस दिन भी क्लास रहेगी, तो उस क्लास में इसके बाद जो भी वीडियो बनेगा उसमें आएगा शासक पहला अजय राज चौहान। यानी कि दोस्तों अपन बात करेंगे अपन अजय राज चौहान की।